हाँ यही है मतलब रूपांतरण। नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे धारामापी का voltmeter में रूपांतरण। धारामापी का voltmeter में रूपांतरण, यह हमने पहले पढ़ लिया था। इसमें मैंने दो लाइनें आपको बताई थी कि धारामापी को voltmeter में कैसे बदलेंगे। धारामापी को voltmeter में बदलने के लिए श्रेणी क्रम में क्या लगाया जाता है, एक उच्च मान का प्रतिरोध। मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं voltmeter क्या काम करता है। voltmeter विभवांतर को मापने का काम करेगा और इसको कौन से क्रम में लगाया जाता है, श्रेणी क्रम में लगाते हैं। यही पढ़ाया था मैंने, है ना। जिस प्रतिरोध के ऊपर आपको विभवांतर मापना है उस प्रतिरोध के कौन से क्रम में लगाते हैं, समांतर क्रम में। एक बार और कंफर्म कर लो सारे लोग मिलकर, कौन से क्रम में लगाते हैं, समांतर क्रम में। मैंने आपको बताया था कि आदर्श voltmeter का प्रतिरोध कितना होना चाहिए, इन्फा, इनफाइनाइट होना चाहिए, है ना। नींद से जागिए आप, जीरो को और अनंत को अंतर नहीं समझ में आ रहा तुम। जीरो तो किसके लिए होता है, एमीटर के लिए। इनफाइनाइट किसके लिए होता है? तो थोड़ा नींद से बाहर निकलो। और अब अपने को क्या करना है, हम निर्माण कैसे करेंगे भाई, धारामापी से voltmeter का निर्माण कैसे करेंगे। ये कौन था, धारामापी। अब धारामापी के श्रेणी क्रम के अंदर हम एक उच्च मान का प्रतिरोध जोड़ेंगे, उच्च मान का प्रतिरोध जोड़ देंगे। उच्च मान के प्रतिरोध को आर एच से दर्शाऊंगा मैं, high resistance, high resistance, H का मतलब हाई और आर का मतलब रेजिस्टेंस, उच्च मान का प्रतिरोध है। और अब ये जो बन गई आकृति, ये क्या बन गया भाई, ये क्या बन गया, voltmeter. समझ में आया, क्लियर हो गई बात। अब voltmeter के इसके सिरों पर मान लीजिए इसमें धारा कितनी बह रही है, आईजी, आईजी जा रही है इसमें सीधी, और कोई धारा है ही। धारामापी के लिए पूर्ण स्केल के लिए धारा है, धारामापी के कौन से स्केल के लिए धारा, पूर्ण स्केल, फुल स्केल डिफ्लेक्शन के लिए धारा है आईजी। अब इसमें अगर आईजी जा रही है तो इन दोनों ये कितना विभवांतर मापेगा बताओ मुझे। इस बिंदु और इस बिंदु के बीच का विभवांतर किसका माप, कितना माप के देगा ये, तो इसके सिरों पर विभवांतर का मान आ जाएगा V बराबर IG into G plus R H. आपको ये समझ में आया इस युक्ति का तुल्य प्रतिरोध कितना होगा?
voltmeter का तुल्य प्रतिरोध बताना, देखा voltmeter का तुल्य प्रतिरोध, voltmeter का तुल्य प्रतिरोध आ गया। कौन से क्रम में लगे हैं दोनों? श्रेणी क्रम में, तो तुल्य प्रतिरोध हो जाएगा। श्रेणी क्रम में दोनों प्रतिरोध क्या हो जाते हैं? जुड़ जाते हैं। धारा मापी का प्रतिरोध जी और आर एच हाई रेजिस्टेंस। अब कुल प्रतिरोध ये आ गया तो इसके सिरों पर विभवांतर कितना होगा ओम के नियम से? V बराबर कौन होता है? I R. आई आई का मतलब आई जी और आर का मतलब ये रेजिस्टेंस है। समझ में आया? यहां से मेरे को आर एच की वैल्यू निकालनी होती है, बस मेरे को आर एच की वैल्यू निकालनी होती है। मैं कैसे करूंगा? V अपॉन आई जी बराबर जी प्लस आर एच। कुछ समझ में आ रहा है? G plus R H high resistance, करना कुछ नहीं है, आर एच निकालना है। क्या आ जाएगा आर एच? आर एच की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास, हाई रेजिस्टेंस आ जाएगा V upon I G minus of G. ये रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस को लगा करके क्या बनाया जाएगा? धारा मापी को voltmeter में बदल दिया जाएगा। कुछ समझ में आई बात? ध्यान रखेंगे। क्लियर? बस आर एच की वैल्यू जरूरत पड़ती है इसमें और कुछ जरूरत नहीं पड़ती ज्यादा। वी कौन है? वी voltmeter का परास। परास मतलब कह देंगे आपको, प्रश्न दे देंगे कि आपको एक धारामापी को जीरो से बारह वोल्ट परास के, जीरो से बारह वोल्ट परास के voltmeter में बदलना है। एक धारामापी को किसमें बदलना है? जीरो से बारह वोल्ट परास के voltmeter में बदलना है। यानी आपको परास दे रखी है, V बराबर कितनी दे रखी है? बारह वोल्ट। आपको ये ले लेना है, इसके अंदर B का मान बारह, G का मान दिया जाएगा आपको, धारामापी का प्रतिरोध इतना है, और IG आपको देंगे। IG कौन है? IG, IG कौन है? पूर्ण विक्षेप के लिए धारा। IG कौन है? IG की वैल्यू है IG बराबर पूर्ण स्केल के लिए, पूर्ण स्केल के लिए धारा मापी में धारा, धारा मापी में धारा, कौन सी धारा? विद्युत धारा। यह आ गया आपको पूर्ण स्केल के लिए। कौन कंप्लीट हो जाता है? धारा मापी में। समझ में आया कुछ? ये कंप्लीट हो गया। चार लाइनें लिखनी है, फटाफट लिखना शुरू करेंगे। ये एक छोटा सा टॉपिक था, ये कंप्लीट हो गया है। इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे। समझ में आ रही बात? अब आप इसको पहले क्या करना शुरू करेंगे? कॉपी करना शुरू करेंगे। फटाफट इसको कॉपी करो।
परिक्रमी इलेक्ट्रॉन का, परिक्रमी इलेक्ट्रॉन का चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, चुंबकीय आघूर्ण और द्विध्रुव आघूर्ण एक ही बात है। सर ये क्या होता है? नाभिक के चारों ओर कौन चक्कर लगाता है? इलेक्ट्रॉन, उसको कहते हैं परिक्रमी इलेक्ट्रॉन, है ना, उसी की बात कर रहे हैं हम, है ना। नाभिक है ये, नाभिक है, कौन है ये? जेडी। जब नाभिक का जो परमाणु क्रमांक है, मतलब उसमें प्रोटॉन्स की जो संख्या होती है वो किसके बराबर होती है? प्रोटॉन उसके परमाणु क्रमांक के बराबर। नाभिक में जो प्रोटॉन्स की संख्या होगी वो उसके परमाणु क्रमांक के बराबर, और परमाणु क्रमांक को किससे लेते हैं? जेड से, है ना। ये ई का मतलब इलेक्ट्रॉन नहीं है यहाँ ना, ये ये स्मॉल है थोड़ा। और आर त्रिज्या के किसी वर्ताकार पथ में कौन चक्कर लगा रहा है? कौन चक्कर लगा रहा है? इलेक्ट्रॉन। समझ में आया कुछ? नहीं आया? कोई बात नहीं, ठीक है, बन गया है तो। आर त्रिज्या के वर्ताकार पथ में चक्कर लगा रहा है, ये कौन है भाई? इलेक्ट्रॉन। क्या? हाँ, कक्ष में ही गति करेगा, कक्षीय गति हुई और क्या। और ये इधर मान मान लीजिए अभी इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है, ये इलेक्ट्रॉन का वेग है, समझ में आ रहा है? इलेक्ट्रॉन का वेग अगर ऊपर है तो इसमें धारा के दरमियान इसको एक लूप की तरह लेंगे कक्ष को, जिस कक्ष में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है उसको एक लूप की तरह लेंगे, क्योंकि देखो इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह से धारा बहेगी, है ना, तो धारा का इफेक्ट भी आएगा। तो इलेक्ट्रॉन्स के विपरीत दिशा में क्या मानी जाती है? धारा। ये धारा की दिशा, जिधर इलेक्ट्रॉन जाएगा उसके विपरीत दिशा में क्या मानी जाती है? धारा। अब अगर इसका मेरे को क्या निकालना हो, सबसे पहले देखो आवर्तकाल टी कौन है? टी आवर्तकाल, और वी नियत वेग से चल रहा है मान लेते हैं, ये इसका आवर्तकाल निकाल सकते हो, टी बराबर हो जाएगा two pi R upon V. कितनी डिस्टेंस तय हो गई? टू पाई आर, कितने वेग से हो गई? वी वेग से। कुछ समझ में आ रहा है? आघूर्ण देखो, आघूर्ण जो कुंडली का आघूर्ण होता है ना, चुंबकीय आघूर्ण है एम बराबर।
एनआईए वही लगता है यहां भी सेम, बस यहाँ एन की जगह आप एक ले लेंगे, एक इलेक्ट्रॉन है, एक ही फेरा हुआ, ठीक है, एन की जगह एक, आईए को केवल, समझ में आया? तो चुंबकीय आघूर्ण क्या हो गया? आईए, बोलो हाँ करना। तो यहाँ चुंबकीय आघूर्ण हो गया कितना? आईए। तो मैं लिखूंगा देखो चुंबकीय आघूर्ण की वैल्यू आ जाएगी I into A, I into A, ये हो जाएगा इसका चुंबकीय आघूर्ण। और यहाँ एन की वैल्यू एक है। आप देखो ए क्या होगा, इस कक्ष का क्षेत्रफल, तो बोले एक ही जगह लिख दूं मैं, एक ही जगह पाई आर स्क्वायर, बोलो हाँ या ना? एक ही जगह लिख दो पाई आर स्क्वायर, क्या दिक्कत आ रही, समझ में आया? एक ही जगह क्या लिख देंगे, पाई आर स्क्वायर. तो ये चुंबकीय आघूर्ण या चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण आ गया I into pi R square. है कोई समस्या? अब देखो आई, आई कहां से लाऊं मैं, एक इलेक्ट्रॉन टी समय लगा रहा है एक चक्कर लगाने में, तो एक चक्कर के अंदर आवेश का प्रवाह कितना हो गया, आवेश कितना बह गया, ई, एक ही तो इलेक्ट्रॉन है। तो क्यू की वैल्यू देखो, आई का मान लिख सकता हूं मैं, देखो मेरे को पता है आई बराबर होना चाहिए क्यू अपॉन टी। आवेश प्रवाह की दर को क्या कहते हैं, धारा कहते हैं। आवेश प्रवाह की दर को क्या कहते हैं, धारा। लेकिन यह टी तो ठीक है, टी तो ठीक है, लेकिन क्यू आवेश है, क्यू कौन है, आवेश, और आवेश कौन है यहां पर, इलेक्ट्रॉन। तो यहां देखो क्यू की जगह ई पुट करेंगे, बोलो हाँ करना, तो ये वैल्यू आ जाएगी कुछ इस तरह की। इसको हटाएंगे और क्यू की जगह ई पुट करेंगे, यही लिख देता हूं सीधा, क्यू की जगह कौन पुट करेंगे, ई, ई बाई टी आएगा। कौन आएगा, ई बाई टी, आई। कौन आएगा, ई बाई टी, आई की वैल्यू आएगी। नहीं आ रहा समझ में? तो अपने क्या करना, आई की वैल्यू पुट करनी है। तो बोलो एम बराबर आई की जगह लिखो ई पाई आर स्क्वायर, बोलो हाँ करना, बटे टी। बोलो टी कौन है, T two pi R upon V. T कौन है, two pi R upon V. नहीं आई बात समझ में? यहाँ टी की जगह पुट करेंगे ई पाई आर स्क्वायर बटे टू पाई आर वी, काट दो इससे, टू पाई से पाई से पाई कट रहा है, आर से आर कट रहा है, ई वी आर बटे दो आ रहा है। बोलो हाँ करना, बोलो कौन आया, एम बराबर ई वी आर बटे दो। यही सूत्र है जो हमें याद रखना है। परिक्रमी इलेक्ट्रॉन का चुंबकीय आघूर्ण, परिक्रमी इलेक्ट्रॉन का चुंबकीय आघूर्ण, बोला सर दिशा, क्योंकि चुंबकीय आघूर्ण कैसी राशि होती, सदिश राशि। बोलो कैसी होती, सदिश। बोलो सर इसकी दिशा कैसे पता करेंगे, दाहिने हाथ के नियम से कैसे पता करेंगे? दाहिने हाथ का नियम से दिशा पता करेंगे। बोलो सर कैसे? धारा की दिशा में होनी चाहिए चारों उंगलियां। अंगूठा आएगा किसकी दिशा में? चुंबकीय आघूर्ण की दिशा में। अंगूठा आएगा चुंबकीय आघूर्ण की दिशा में। दाहिने हाथ की उंगलियां घुमा दो इधर। बोला सर इधर क्यों? इधर धारा है, इधर धारा है, किधर जा रही है? बोर्ड के लंबवत अंदर की ओर। तो इस पर्टिकुलर केस के लिए जो एम की डायरेक्शन होगी, बोलो क्या होगी? इस पर्टिकुलर डायरेक्शन के लिए, इसके लिए एम का डायरेक्शन होगा क्रॉस। ये कौन है? एम वेक्टर क्रॉस, अंदर की बात कर रहा हूं, कुछ समझ में आ रहा है? तो ये डायरेक्शन भी ऐसे निकालने का तरीका है। थोड़ा सा इसमें चेंजेस कर रहे हैं, दो लाइन और लिख रहे हैं। क्या लिख रहे हैं इधर देखो, मैं इसको डिवाइड कर रहा हूं किससे? मैं ऊपर और नीचे इसको एम ई से डिवाइड कर रहा हूं। एम ई कौन है? M E mass of electron. Side में लिख रहा हूं एम ई है इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान। नहीं आ रहा समझ में? इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे। ध्यान रखना कैपिटल एम कुछ और है, कैपिटल एम चुंबकीय आघूर्ण है और ये कौन है? इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान। तो कैपिटल एम आ जाएगा, थोड़ा और बड़ा कर दिया मैंने, capital M E M E into V into R divide में टू एम ई। नहीं आ रहा समझ में? कोणीय संवेग याद करो, इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था। कोणीय संवेग का सूत्र होता है एल बराबर एम वी आर. अगर कोई एम द्रव्यमान की वस्तु वी वेग से आर त्रिज्या के वृत्ताकार पथ में चक्कर लगा रही है तो उसका कोणीय वेग होता है एम वी आर. सॉरी, कोणीय वेग नहीं भाई, कोणीय संवेग। कौन सा संवेग? कोणीय संवेग। कौन सा संवेग? कोणीय संवेग। ध्यान रखना एल कौन है? कोणीय संवेग। यहां लिखेंगे एल बराबर होता है M E into V into R और ये कौन है? कोणीय संवेग। अब डायरेक्शनों से पता लगेगा, ये माइनस में आएगा, अब उल्टा होता है। एम वेक्टर की जो डायरेक्शन होती है, एम वेक्टर की जो डायरेक्शन होती है वो इसके विपरीत दिशा में होती है। किसके? कोणीय संवेग के। तो बोले एम वी आर को क्या पुट करोगे? माइनस का E L vector upon two M E. या माइनस ये डिनोट करता है कि जो एम वेक्टर की डायरेक्शन होती है वो एल वेक्टर की डायरेक्शन के विपरीत दिशा में होती है। कुछ समझ में आया? नहीं आया? कौन सी दिशा में होती है? विपरीत दिशा में। कॉपी करेंगे, ध्यान रखना, कॉपी करेंगे। ये कौन हो गया? इलेक्ट्रॉन का, परिकर्मी इलेक्ट्रॉन का चुंबकीय आघूर्ण। और आप डिटेल में पढ़ोगे, वहां पढ़ेंगे लेकिन नाभिक में, है ना, समझ।